हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका PKR electrical engineering channel में। ठीक दोस्तों, तो हम लोग देख रहे हैं RK Rajput objectives MCQs। ये यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में चैप्टर illumination का part-1 देखते हैं। ठीक दोस्तों, तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक एंड शेयर करें। ठीक दोस्तों, तो बढ़ते हैं ऑब्जेक्टिव्स की तरफ। देखते हैं दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following statements is correct. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, light is a form of heat energy, light एक हीट एनर्जी का प्रकार है, या light is a form of electrical energy, light एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी का प्रकार है, या light consist of shooting particles, या light consist of electromagnetic waves. तो जो लाइट होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का एक कंसिस्ट होती है, light consist of electromagnetic magnetic waves. ठीक दोस्तों, ऑप्शन डी इज करेक्ट। अगला question, luminous efficiency of a fluorescent tube. तो एक फ्लोरोसेंट ट्यूब की ल्यूमिनस एफिशिएंसी कितनी होती है दोस्तों? ये होती है लगभग 60 ल्यूमन पर वाट। ल्यूमिनस एफिशिएंसी का मात्रक होता है वाट ही ल्यूमन पर वाट। ठीक दोस्तों, अगला क्वेश्चन कि candela is the unit of which of the following. Candela इनमें से किसकी यूनिट होती है? तो वेवलेंथ या ल्यूमिनस इंटेंसिटी की, ल्यूमिनस फ्लक्स या फ्रिक्वेंसी। तो इसमें से जो ल्यूमिनस इंटेंसिटी होता है उसका मात्रक होता है कैंडला। ठीक है, ल्यूमिनस फ्लक्स का मात्रक ल्यूमेन होता है। ठीक है, फ्रिक्वेंसी का मात्रक हर्ट्ज होता है। अगला question, question number 4, colour of light depends upon. Colour of light, light का कलर होता है किस पे डिपेंड करता है? तो फ्रिक्वेंसी या वेवलेंथ या बोथ ए एंड बी या स्पीड ऑफ लाइट। तो ये दोस्तों जो कलर ऑफ लाइट होता है ये डिपेंड करता है फ्रिक्वेंसी एंड वेवलेंथ पे। ठीक है, तो जो रेड कलर की लाइट होती है उसकी वेवलेंथ एंड फ्रिक्वेंसी हाई होती है। एंड क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं, illumination of 1 lumen per square metre is called. तो illumination of 1 lumen per metre square क्या कहता है दोस्तों? इस ये कहलाता है हम लोगों का लक्स। ठीक है, जो लक्स होता है, लक्स होता है दोस्तों ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, a solid angle is express is term of, a solid angle is expressed in term of. Solid angle किस प्रकार मा-, मापा जाता है? ये दोस्तों मापा जाता है स्टेरेडियन। ठीक है, इसको स्टेरेडियन द्वारा एक्सप्रेस करते हैं। अगला question, question number 7, the unit of luminous flux is. तो ल्यूमिनस फ्लक्स का मात्रक होता है दोस्तों ल्यूमेन, अभी चर्चा की उसके बारे में। ठीक है, अगला question, filament lamp operate normally at a power factor of. जो फिलामेंट लैंप होती है वो नॉर्मली कितने पावर फैक्टर पर ऑपरेट होती है? तो ये होती है दोस्तों 0.5 लैगिंग पर। ठीक है, नो सॉरी 0.5 लैगिंग पे नहीं होती दोस्तों, ये यूनिटी फिलामेंट लैंप मतलब ये अपना ये फिलामेंट लैंप होता है वो यूनिटी पावर फैक्टर पर नॉर्मली ऑपरेट होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, the filament of a G L S lamp is made of. तो जो जी एल एस लैंप होता है उसका फिलामेंट किसका बना होता है दोस्तों, तो ये बना होता है टंगस्टन का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, fine diameter tungsten wire are made of, made by. जो टंगस्टन वायर का डायमीटर होता है वो किसके द्वारा, किस, अ, किसके द्वारा बनाया जाता है दोस्तों, तो ये बनाया जाता है वायर डायग्राम के द्वा-, वायर ड्राइंग के द्वारा, ठीक है। अगला question, what percentage of the input energy is radiate, radiated by filament lamps. तो कितने परसेंट एनर्जी लगभग उसकी इनपुट एनर्जी का रेडिएट होती है, तो होती है दोस्तों लगभग 10 से 15% ही जो एनर्जी होती है इनपुट की वो रेडिएट होती है फिलामेंट लैंप में, ठीक है दोस्तों। अगला question, which of the following lamps is the cheapest from the same wattage. मतलब इनमें से कौन सी लैंप है जो सेम वाटेज में सबसे सस्ती है, तो ये होती है दोस्तों जी एल एस लैंप, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is not the standard rating of G L S lamp. तो जी एल एस लैंप की स्टैंडर्ड रेटिंग क्या नहीं होती दोस्तों, तो 100 वाट का भी बल्ब आता है दोस्तों, एंड 40 वाट का बल्ब आता है, एंड 15 वाट का भी बल्ब आता है दोस्तों, 75 वाट का बल्ब नहीं आता है, तो स्टैंडर्ड रेटिंग नहीं होती है 75 वाट, ठीक है। अगला question, in houses the illumination in is in the range of. Houses में इल्यूमिनेशन की रेंज क्या होती है दोस्तों, तो ये होती है लगभग 60 से 65 ल्यूमेन वाट, ठीक है। अगला question, the illumination is directly proportional to the cosine of the angle made by the normal to the illuminated surface with the direction of the incident flux. Above statement is associated with. तो ये किसने कहा है दोस्तों, तो ये दोस्तों होता है, इसे ये कहा है लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ, इसे लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ कहते हैं, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कोसाइन ऑफ एंगल के, ठीक है दोस्तों। अगला question, the colour of sodium vapour discharge lamp is. जो sodium vapour lamp discharge lamp होती है उसका कलर होता है दोस्तों येलो। जब पूर्ण रूप से जब वो जल जाती है, शुरुआत में उसका कलर हल्का पिंक कलर लिए होता है, लेकिन जब जल जाती है तब उसका कलर येलो हो जाता है, ठीक है दोस्तों। अगला question, carbon arc lamps are commonly used in. Carbon arc lamp किसमें कॉमनली यूज की जाती है, तो photography, cinema projectors, domestic lighting या स्ट्रीट लाइटिंग। तो जनरली या कॉमनली कार्बन आर्क लैंप वो सिनेमा प्रोजेक्टर्स में यूज की जाती हैं, ठीक है।
अगला question, the desirable illumination level on the working plane depend upon. तो जो इल्यूमिनेशन लेवल है वो वर्किंग प्लेन पर कैसे डिपेंड करेगा? तो एज ग्रुप ऑफ ऑब्जर्वर, जी दोस्तों, whether the object is stationary और moving, size of the object to be seen and its distance from the observer, whether the object is to be seen for longer duration और shorter duration of time, all of the factors. तो ऑल ऑफ फैक्टर्स पर ये डिपेंड करता है इल्यूमिनेशन लेवल का, ठीक है। अगला question, on which of the following factors does the depreciation और मेंटेनेंस फैक्टर डिपेंड्स। तो ये सारे फे-, जो सारे फैक्टर दिए हैं डिप्रिसिएशन और मेंटेनेंस फैक्टर पर डिपेंड कैसे करेंगे? तो लैंप क्लीनिंग शेड्यूल, ageing of lamp, type of work carried out the premises, all of the above factors. तो ऑप्शन डी इज करेक्ट। ये सारे के सारे फैक्टर्स डिपेंड करेंगे डिप्रिसिएशन और मेंटेनेंस फैक्टर पर। अगला question, the lighting installation using filament lamps 1% voltage drop results into. अगर 1% लाइटिंग इंस्टॉलेशन के समय फिलामेंट लैम्प से 1% वोल्टेज ड्रॉप होगा तो क्या होगा उसका result? No loss of light, 1.5% loss in the light output या 3.5% loss in the light output या 15% loss in the light output. तो लगभग 3.5% loss in the light output, ठीक है। अगला question, for the same lumen output the running cost of the fluorescent lamp is. Same lumen output में जो फ्लोरेसेंट लैंप का कॉस्ट है वो equal to the, equal to that of filament lamp या less than that of filament lamp, more than that of filament lamp या एनी ऑफ द एबव। तो ये दोस्तों जो कॉस्ट है फ्लोरेसेंट लैंप की, रनिंग कॉस्ट है, तो वो फिलामेंट लैंप से कम आएगी सेम ल्यूमन वाट पे, तो less than the, less than that of filament lamp. अगला क्वेश्चन दोस्तों, for the same power output, जब सेम पावर आउटपुट होगी तो क्या होगा? High voltage rated lamp will be more sturdy या low voltage rated lamp will be more sturdily. तो low voltage lamp rated lamps will be more sturdily. अगला question, the cost of a fluorescent lamp is more than that of incandescent lamp because of which of the following factors. Fluorescent lamp का जो कॉस्ट होता है वो इनकंडेसेंट लैंप से ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि more labour is required in its manufacturing, ये सही है। Number of components use in more, ये भी सही है दोस्तों। Quantity of glass use in more, ये भी सही है। All of the above factors, ठीक है दोस्तों।
अगला question, filaments lamp at starting will take current. Filament lamp starting में करंट कैसे लेती है? तो ये लेती है दोस्तों more than its full running current, ये रनिंग करंट से ज़्यादा करंट लेती है स्टार्टिंग में। अगला question, a reflectors is provided to protect the lamp या provide better illumination, avoid glare, do all of the above. तो जो रिफ्लेक्टर्स होते हैं ये सारे काम रिफ्लेक्टर्स अच्छे से करता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the purpose of coating the fluorescent tube from inside with white power is. तो क्या होता है दोस्तों, कोटिंग करने का फ्लोरोसेंट ट्यूब के इनसाइड अंदर साइड से जो कोटिंग करते हैं उसका क्या पर्पज होता है? टू इम्प्रूव इट्स लाइफ या to improve the appearance, to change the colour of light emitted to white, to increase the light radiant radiation due to secondary emission. जी दोस्तों, जो सेकेंडरी इमिशन में होता है उसमें लाइट रेडिएशन को इंक्रीज करने के लिए कोटिंग करते हैं। ठीक है दोस्तों। अगला question, due to moonlight illumination is nearly. Moonlight का इल्यूमिनेशन कितना होता है दोस्तों? इल्यूमिनेशन मतलब चौंध या चमक, तो ये होती है दोस्तों 0.3 ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर। ठीक है। अगला question, which of the following instrument is use for the comparison of candle powers of different sources. तो किसके द्वारा हम लोग कंपैरिजन करते हैं कैंडल पावर्स का डिफरेंसेस सोर्सेज का? तो ये करते हैं दोस्तों हम लोग फोटोमीटर के द्वारा। ठीक है दोस्तों, फोटोमीटर के द्वारा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, photometer is use for comparing the light of different colours. तो ये किस तरह से, उम, जो फोटोमीटर होता है किस, किस तरह से लाइट डिफरेंट कलर का करता है, किस तरह से बताता है दोस्तों? तो ये बताता है हम लोगों को ग्लूट्स फ्लिकर के द्वारा। ठीक है, Glue's flicker photometer is use for comparing the light of different colours. Glued flicker photometer होता है उसको हम लोग कंपेरिजन के लिए यूज करते हैं डिफरेंट कलर में। अगला question, in the fluorescent tube circuit the function of choke is primarily to. तो फ्लोरोसेंट ट्यूब में, फ्लोरोसेंट ट्यूब सर्किट में जो चोक का प्राइमरली क्या फंक्शन होता है? तो ये होता है दोस्तों कि initiate the arc and stabilise it. ठीक है, तो ये आर्क को इनिशिएट करती है एंड स्टेबलाइज करती है। अगला question, question number 32, can not sustain much voltage fluctuation. मतलब इनमें से कौन सा है जो ज़्यादा वोल्टेज फ्लक्चुएशन नहीं सहन कर सकता? तो सोडियम वेपर लैम्प या mercury vapour lamp, incandescent lamp या फ्लोरोसेंट लैम्प। तो जो इनकंडेसेंट लैम्प होता है दोस्तों ये ज़्यादा वोल्टेज फ्लक्चुएशन सहन नहीं कर सकता।
अगला question, question number 33, the function of capacitor across the supply to the fluorescent tube is primarily to. Capacitor का क्या फंक्शन होता है फ्लोरेसेंट ट्यूब में? तो ये दोस्तों क्या करता है, improve, improve the supply power factor, ये सप्लाई पावर फैक्टर को इम्प्रूव करता है। अगला question, does not have separate choke, इनमें से किसमें सेपरेट चोक नहीं होती दोस्तों? तो ये होती है सोडियम वेपर लैंप में सेपरेट चोक नहीं होती है, इसके साथ में चोक लगी होती है, ठीक दोस्तों। एंड अगला क्वेश्चन एंड 35 क्वेश्चन क्या है, in sodium vapour lamp the function of the leak transformer is. तो क्या होता है सोडियम वेपर लैंप पे लीक ट्रांसफार्मर का क्या फंक्शन होता है दोस्तों? तो ये होता है to stabilise the arc, arc को स्टेबलाइज करता है, and to reduce the supply voltage, and supply voltage को भी रिड्यूस करता है। तो option C is correct, both A and B, ठीक दोस्तों।